बुर्मने इस्टुडेंट्स, लास्ट क्लास हमें डिसकस किया था इसके लिए अपने पढ़ था एट्रिब्यूट्स तो आज के जो टोपिक रहेगा वह हमारे है आपा सेशन ट्रेकिंग तो अपनी आपा देखेंगे सबसे पहले कि सेशन ट्रेकिंग क्या होती है तो चाहिए, तो चलिए आपने सेस्ट ट्रेकिंग, सेस्ट ट्रेकिंग को आप सेस्ट मेनेजमेंट भी बोल सकते हो, तो देखते हैं अपने अपर सेस्ट ट्रेकिंग होता है, सेस्ट मेनेजमेंट ये सेस्ट ट्रेकिंग is a mechanism used by the web container to maintain the state of a particular user, तो अपने यहां पर देखा कि यह होते क्या है एक मेकेनिजम होता है जिसका यूज कोन करता है हमारे यहां पर बैब कंटेनर करता है जो कि क्या करता है किसी पर्टिकुलर यूजर की जो इस्ट्रेट होते ना उसको यह मैनेज करने का काम करता है तो चलो देखते हैं अपने य request हो तो response होते नहीं वो सभी क्या होते separate or independent होते हैं तो each time जब भी यूजर एक request करता है server को तो server इस request को किस तरीके से treat करता है as a new request treat करता है but sometime you need to keep track of client activity across multiple request मतलब जब एक यूजर लोगिन होता है इन्टु यॉर वेपसाइट नो मेंटर ओन वेज पेज ही विजट आफटर लोगिन इसमें कोई मेंटर नहीं होता है जिससे माली जी आपने को एक वेपसाइट बना दी है अपन लेकर चलते हैं यहां पर माले सिस्टे का ERP को रही लेकर चलते हैं एक बर आप लोगिन हो गएं । लोगिन होने के बाद में आप इस ERP के किसी भी पेज को एकसेस कर सकते हो तो जब भी आप किसी page को access करते हो तो यहाँ पर क्योंते एक new request generate होती है अब आप यहाँ पर access कर रहे हो मालेगे कि आप यहाँ पर देखना चाहते हैं आपकी attendance अटेंडेंस देखते हैं तो आपने देखा होगी attendance इप आपकी display होती है answer नहीं कि किसी और की यहाँ पर attendance डिस्प्ले हो रही होगी या आपने देख़िया आपके marks तो आपकी marks यहाँ पर display होते हैं तो किसी और के marks यहाँ पर display नहीं होते हैं तो इस पूरी की पूरी activity के पीछे जिस पर टेक्निक का यूज किया गया हो कौन सी टेक्निक है हमारी हैं आपके रिकोड को मैनेज करने के लिए आपके सेसं को मैनेज किया गया होगा ताकि server ताकि server क्या कर सके easy तरीगे से manage कर सके कि यह जो request आ रही है बार बार आफ्टर login है ना after login जो request बार बार आ रही है यह एक ही client की आ रही है तो हमें इसी के data को display कराना ना कि कि किसी और के data को display कराना है क्लाइंट बतला व्राउचर ठीक है ना तो आई अपने यह पर देखते हैं आपर कि सेशन को अपन किस तरीके से मैनेज कर सकते हैं हमारे प्रोजेक्ट के अंदर है ना तो वन वाइवर अपने स्टेप से आगे बढ़ते हुए चलते हैं तो अपन देखें यह आपर टेक्निक सेशन को ट्रेक करने वाली कौन कौन सी टेक्निक अविलेबल है तो इन यहां पर फोर टेक्निक अविलेबल है पहले होती है हमारी कुकी अपर की कुकीज क्या होती है कुकीज यह क्यों थिक नेम बेल लिवेर के फॉर्म में एक टेक्श्वल इंफ्रोमेशन होती है जिसको कौन सेंड करता है सर्वर सेंड करता है क्लाइंट को एज रिस्पोंस तो आगे बढ़ते हैं आपनियां से कुकी किस तरीके से वर्क करती है इस रिक्वेस्ट धी कंसिडर एज नियू रिक्वेस्ट जब भी आप क्लाइंट साइट से सर्वर साइट पर रिक्वेस्ट सेंड करते हो तो रिक्वेस्ट के से कंसिडर होती है वो एज नियू रिक्वेस्ट कंसिडर होती है इन cookies techniques, we add the cookies with response from the servlet, तो अपने एक servlet बनाएंगे, servlet बनाएंगे तो वहां से क्या करेंगे, अपने cookies को बना का as a response back to client दे देंगे, So cookies is stored in the cache of browser, तो यह कहाँ पर store हो जाएगी, cache memory होती है आपके browser में, वहाँ पर यह store हो जाएगी, After that, if request is sent by the user, cookies is added with request by default, जब एक बर cookies आपके browser present हो गई है, फिर से आप new request भेजते हो, तो आपका जो browser होता है, वो क्या करता है, आपकी cookies को आपकी request के साथ में add करकर send कर देता है, तो देखिए यहाँ पर, first time आपने request भीजी, कहाँ पर आपके server पर, तो server ने क्या किया, response के साथ में cookies को add करके, back to कहाँ पर भीज़ दिया है, client के पास भीज़ दिया है, फिर से आप देखिए यहाँ पर, client ने third, मतलब देखवा आप, पहली बार request आपने भीज़ी है, तो आपको क्या मिलेगा, response मिलेगा, इस response के साथ में आपको cookies मिलेगी, और एक cookies कहाँ के जाप restore हो जाएगी, आपके browser की cache memory में जाकर restore हो जाएगी, फिर से आप, मतलब फिर से आप request को भीज़ोगे, इस वाँ जो आपको browser रहेगा, तो यह तो देखा अपने working cookies, अब यहां से आपन आगे बढ़ते हैं, तो देखिए आप types of cookies, cookies यहां पर two types की होती है, session cookie होती है, और persistence cookies होती है, और persistence cookies होती है, अगर हम बात करें आपने session cookies को, तो session का मतलब यह होता है कि particular time, तो आपके यहां पर session cookie की बात करें, तो session cookies के पास कोई भी expiration time नहीं होता है, यह कब तक यहां पर available रहती है, यह कब तक यहां पर जीवित रहती है, कब तक लाइब रहती है, जब तक आपका wave browser उपन रहता है, जिसे आपने browser को close कर दिया, तो यह session cookie है यह automatic क्या होती है, destroy हो जाती है, अगर अपने बात करें अपर persistence cookies की, तो यह आपके browser को close करने पर destroy नहीं होती है, इसके पास क्या होता है, expiration time होता है, इसके पास यह particular time होता है, उस time के साथ में क्या होती है, यह expire हो जाती है, चलो, advantage of cookies, तो cookies के advantage दिखेंगे अपने अपर, simplest technique for maintain, the state of user, cookies are maintained at client site, और यह कहाँ पर manage की जाती है, इसके disadvantage क्या रहेंगे, it will not work if the cookies are disabled from the browser, जब आप browser से cookies को disable कर देते हो, तिए cookies वर्क नहीं कर सकती है, और इसके साथ में limitation क्या है, कि आप इसमें supposive, textual information को ही, cookies के object में set कर सकते हो, ज़र textual information को set कर सकते हो, आप images वगेरा, यहना, इस type किसी जोग आप cookies के अंदर store नहीं कर सकते हो, तो चला अपने देखते हैं, यहाँ पर एक प्रोग्राम बना कर, कि किस तरीके से अपने आपर cookies को set करेंगे, किस तरीके से gate करेंगे, तो आई यह अपने इसको implement करके देखते हैं, तो इस start कर लिए थे आप, आपके eclipse ID को एक नया project बनाएंगे अपने यहाँ पर, उस project का अपने नेम देंगे, यहाँ पर, session underscore by underscore cookies, तो cookies से अपने यहाँ पर बना कर देखेंगे, चलो ठीके project का नाप कुछ भी दे सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, तो अपन क्या करेंगे आपर, सबसे पहले तो मुझे jar file को add करना पड़ेगा, तो jar file का अपराने project के अंदर, lips के अंदर साब इसको copy करके, यहाँ पर paste कर देंगे, अपने jar file को add कर दिया, तो अपने src folder के अंदर आएंगे और यहाँ पर एक package बनाएंगे, तो ठीके बनाने start करें अपन, तो चलिए अपने आपर एक package बनाएंगे, उस package का नाम दिया में नहीं आपन, com.sistake.session.cookies, sorry, मुझे package name बनाना था लेकिन मैंने आपर class name पर click कर दिया, right, click करेंगे, अपने package create करेंगे, तो अपने आपर package बनाएंगे, इस package के नदर अपने एक sublet बनाएंगे, इस sublet का नाम दिया अपने आपर create cookies, servlet, यहाँ पर अपने extend करेंगे, HTTP, servlet को overwrite करेंगे अपने आपर, do get method को, servlet को access करने के लिए इसको अपने आपर estate करेंगे, और इसको access करने के लिए अपर public url इसको provide करेंगे, यह अपने url देती है, अब हमें यहाँ पर cookies को create करना है, तो cookies नाम की class होती है, कहाँ पर होती है यह, java.sublet.htb package के अदर, इसका अपने reference बनाया है यहाँ पर, new cookies, यहाँ पर देंगे name, नेम दी अपने name, और value दी मैंने यहाँ पर, Amangupta, यह अपने यहाँ पर value देती है, एक और cookie बना लेती है अपने यहाँ पर, cookie, इसका reference बनाया, object बना दिया मैंने इसको यहाँ पर दिया, mobile number, कोई भी अपने यहाँ पर, mobile number देती है आपर, यह अपने mobile number देती है, यह अपने mobile number देती है, तो सबसे पहले मैं आपको बता रहूँ यहाँ आपर, session cookie, इस cookie को अपन add करेंगे response के साथ में, तो लिखेंगे response.set cookie, add cookie, add cookie, add करेंगे अपने यहाँ पर cookie, सीवन के यह परामिटर पास करेंगे, इस response, dot, add के अपने यहाँ पर cookie, यहाँ पर अपने cookie को, set कर दिये यहाँ से, अब इस cookies को मुझे करना है, तो इसके लिए अपने equal class बना ली है, read, cookie, servlet, to cookie, read करने वाले अपने यहाँ पर sublet बना ली, extreme के लोंगे यहाँ पर http, http, sublet, override करेंगे अपने यहाँ पर, do get method को, इसको access करने के लिए अपने इसको यहाँ पर, public URL प्रोइट करेंगे, तो इस लिए solid को रिश्टरेट करना पड़ेगा, रिश्टरेट की हमेने यहाँ पर, access करने के लिए अपने इसको URL दी हमेने यहाँ पर, read, cookies, अब इस cookie को कैसे read करेंगे अपन, क्योंकि cookies हमारे, एक response के अंदर अपने, दो cookies को add कर दिया है, तो दोनों के दोनो cookies add होका राएंगी, तो किस form में मिलेगी हमें यहाँ पर, array के form में बुलेंगी, तो अपन cookies नम का एक array बना लेंगे, अपने array बना लिए यहाँ पर, तो request के साथ में आती cookie, तो gate cookies, cookies को gate कर लिया, अपर condition लगाएंगी कि cookies is not equal to null, वो सब्सक्ता है कि आपने site नहीं कि उनको gate करने की कुसिस करो, ठीक है फिर अपने यहाँ पर चलाएंगे एक loop, for each loop, और cookies को print कराना है मुझे, तो print कराने के लिए अपन के use करेंगे आपर, print writer class का इसका बनाए मैंने reference, इसको object के से लेंगे अपन यहाँ पर, response.get writer, ठीक है, फिर यहाँ पर cookies type का एक variable बना लेंगे अपन, इसका नाम दे अपनने cookie, colon, इस सारे से अपन एडिट करके ला रहे हैं cookies को, पर print कराना है, तो cookies को print कराने के लिए अपने आपर, writer के use करेंगे, तो पहले condition लगो, cookies को आपने पर प्रिंट कराना है, तो लिखेंगे cookies.get name, अगर cookies का name इसके equal, cookies का name को अपने आपर, इक्वल्स, अगर यह हुआ कि इसके equal यहाँ पर, name के equal, तो अपने value को read करेंगे लिए आपर, प्रिंट कराना है तो लिखेंगे, writer. print करेंगे अपने आपर, तो new plus cookie.get value, इसी टेप से अपने दो cookie यह दो दोनों के read करेंगे, I'll save, और यहाँ पर mobile number, यह mobile number, यह mobile number, यह mobile number, यहाँ पर अपने cookie read कर लिया है, display करा दिये, इस राइटर को अपने यहाँ पर close करेंगे, writer.close, चलो, रहन करके देखिए अपने यहाँ पर, अपने solid को रहन किया यहाँ पर, बास पर अपने अपने efect discharge लाँ हमपने significa अपने है यहाँ इसफती है इसब़े आपने जवश्वार्ड़य questक सेए, अपने वे? फफवश्वार्ड़को छो के वे करेंगते हैة, यहाँ है, यहां पर exception आ रही है तो देखना पड़ेगा यहां पर लगाते है अपने exception हैंडलर्स ट्राइक एच की एंड वैल्डियो और से अपने इसको एक बार रिफेस्ट करते हैं उसे हीकशन आती है ते दूसको में आपर पिंट करके देखरो हुँ चलो ठीके देख के आपने आपर कुछ exception प्रिंट हो रही है रही है तक इसको रिफेस्ट के आपने इसको इसको है रिफ्रेस्ट पर रही है याँपर एक मिन्य में चीक करता हुआ हूआ यह पड़ीं बनाए है है यहां इस ने नेम दिया है इसका रोल लंबर दिया है यहां पर 96 26 staul आपस क्टुकीच्टू को पेरामेटरर एक इंसरेक्टटर कर यूज कर सकते हैं इसके इसके अंदर सिर्ट पेरामेटर एकस्टर का वंहद यहां पर अवेलेबल थो तरहा थिका ना नॉण पेरामेटर एकस्टरी के अंडेरी की और वेलिउ को ऐज Democrat सब्सक्राइब भें पर ने सब्सक्राइब लोगाइब लाएब करिसे कर दिया इस वाली ख्लास में दो कुकीज को एक्ड किया था था इने अब यह आप नियू रिक्विस्ट भेजोगे तीक है ना इस वाली सब्सक्राइब पर तो आपकी दो कुकीज एड़ो कर आएंगी इसमें तो दोनों की दोनों कुकीज चोए न कहां से मिलेगी हमें रिक्वेस्ट से मिलेंगी और उनको अपने कुकीज में सेट किया है तो अपने कुछो कुकी मिलेगी यहां पर एरे के फॉर्म में मिलेगी इस सारे पर अपने कंडिशन टू है तो अपने किया कि एक एक को गेट कर लिए यहां पर उसके नेम के अपड़िंग देखो कुकी दो आ रही है तो क्या वेल्डिव है तो यह आइड़िफाई नहीं कर पाएंगे तो जो पहले आप कुकीज को रीड कर रहे हैं उस कुकी के नेम को अपने यहां यहां पर यह रूंबर मने सबसे लिए कर लिया को सबसे पहले नहीं पर कोई कूकी अपने की अंधर कोई कुकी अबालिबल ला रही है कुछ बोर आ रही है यहां पर एक कंडिशन लगा देते हैं अपने यह एल्स और यहां पर प्रिंट करा देंगी राइट है डोड प्रिंट किया अपने यहां पर नो कुकीज रफ्रेश करके देखे अपने यहां पर अपने इस वाले सब्लेट को रण किया तो कुकीज अपने सेट कर दी कहां पर सब्सकर नेम अंटनक्यम्हां और मोर्ड लॉल नंबर की राइषका निकीकश अपने सेंगी आ पर मोलेस नियुद्द कर देंगे अपने यहां पर कि यहां पर रोल नंबर कि अब देखो यह कुण सी कुकी है हमारी सेशन कुकी है मद इसके पास कोई भी टाइम नहीं यह यह कब तक आपका ब्राउजर ओपन है जैसे अपने ब्राउजर को खुलोज कर दिया को की जो है ना होगी हमारी यहां पर डिसेबल होगी डिसकार्ड ह प्रोग्रम हमारा रान है सरवर चली रहा है जैसे अपने ब्राउजर को बंद किया है अगर मुझे इनको एड करना है तो हमें क्या करना है पड़ेगा फिर से इस क्रीट कुकीज वाली सब्रेट को कॉल करना पड़ेगा तो चली अपने यहां पर सेथ ब्राउजचर पार है जेसे आप ब्राउजर को क्लोज कर देते होusch Lea कूकी स्क्रीश ग होती है डिसेवल हो जाती है आई अपन देखते हैं अपी आपर को कि इसको बना कर इसके लिए क्या करना पड़ाए गा हमें यह जो find करना है इनको के इसके लिए हमें लाइब सेट करना पड़ेगा तो चलो देखते हैं आपने आपने आपर मैं लेका कि सीवन डॉट सेट मैक्स एज अब यह आपने आपर सेट करना है तो मैंने कर दी हैं आपर 300 है इसका है तो में आपने आपने लिए इसको देखने लेका है अब अन्हींडए किस फॉर्म है सेट कर रहा है इसको वीच है यह इंटिलिएंसी नहीं आ रही है आपर चल्ब इसको पढ़कर देखते हैं आपर के लिए किस चीज़ में सेट करती है यह तो जो सेट मैक्स एज यह जो है ना में अकर सेट करती है तो मैंने 3 सेकेंज के लिए इस कूकिश पैसिस्टेंस कूकिश बना दियाronics市 ब्राव्यर्स कर दिते हैं यह ब्रावजर को अब इना किया there तो ऑらिको क लिए के यह को इसमें को कि शेट कर दिया था कुबिफिको मुझे रिपाने यह कि अछल्य सैँर रेतल टिया तो दोनों आ रहे हैं आपण ठीक है तो कि इक आपने ऑपन नेख्राब इस बनात ऑर एक को पने सिसंट कुखी बनाया ता भॉज को ममें है अब यहां पर ओपन करता हमें ब्रायॉजर को X क्रों वाले ब्रावजर क्रों किया ओंपन को एक तो सिर्फ एकीए आए काही हमारी पर सेसन वाली कुकी थी तो आपके यहां पर क्लियर हो गया होगा कि कुके इस टू टाइप्स की होती है एक होती है सेसन कुकी दूसरी होती है परसेस्टेंस कुकी होती है जो session cookie होती है ना तो जो session cookie है तो इसके लिए कोई भी expiry time नहीं होता है यह कब तक वैलेड रहती है जब तक आपका browser open होता है ठीक है ना वो जो persistent cookie होती है वो कब तक available रहती है मतलब उसके लिए एक time decide कर दिया आपने कि जैसे अपने सेट कर दिया अपर 300 seconds तो 300 seconds तक अबेलेबल हैगी जैसे time out होगा तो आपको हो जाएगी तो आज के लिए तरही कापी है नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा URL Rewriting से session को कैसे manage किया जाता है URL Rewriting के से manage किया जाता है और मैं आपको बताऊंगा hidden form field से इसको बाद में नेक्स्ट वीडियो जो बनाऊंगा मैं उससे बताऊंगा कि session tracking by using HTTP session ओके आज के लिए तरही कापी thank you